हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel become topper पर। और हम लोग पढ़ रहे थे अपनी फिजिक्स की क्लास में यूनिट टू स्थिर वैद्युत विभव एवं धारिता। तो इसमें जो हमारा पिछला लेक्चर था तो उसमें हमने पढ़ा था किसी बिंदु आवेश के कारण जो वैद्युत विभव है उसको किस प्रकार से निकाला जाता है, और वैद्युत द्विध्रुव की अलग अलग स्थितियों में यानी कि अच्छी और निरक्षीय स्थितियों में जो वैद्युत विभव का मान है, फार्मूला है, एक डेरिवेशन जो हमने किया था, तो उन सभी के बारे में हमने कल की क्लास में पढ़ा था। तो उसी के आगे कंटिन्यू करते हुए हम आज की क्लास में पढ़ेंगे उसके आगे के जो टॉपिक्स हैं, यानी कि समविभव प्रष्ठ और वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, ये सभी जो टॉपिक्स हैं इन सभी को हम आज की क्लास में आगे पढ़ते हुए चलेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से आप इनको समझते हुए चलिए, और जो डेरिवेशन के नोट्स हैं या जो जो भी हम आपको समझा रहे हैं तो आप स्वयं ही उनके नोट्स बनाइए, क्योंकि जब आप के सेल्फ हैंड रिटन नोट्स होते हैं तो वो काफ़ी यूज़फुल होते हैं आपकी स्टडी के लिए, और उनको आप काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ भी सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। और जो डिफिनीसन है उनकी जो पी डी एफ है तो वो हम आपको अवेलेबल करा देंगे टेलीग्राम चैनल में, तो उसको भी आप ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल, और वहाँ पर जो फार्मूलों की पी डी एफ है या न्यू बुक न्यू एडिशन की जो बुक है उसके जो न्यूमेरिकल्स हैं उन सभी की पी डी एफ वहाँ पर आपको दे दी जाती है। और जितना कुछ आप लिख सकते हैं स्वयं तो आप उनको लिखिएगा, अपने नोट्स आप बनाइएगा, उनका कोई इशू नहीं है। तो चलिए स्टा, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा आज की क्लास का, तो उसको तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा आज के समविभव प्रष्ठ। तो क्या होता है समविभव प्रष्ठ, इसके बारे में अच्छी तरीके से समझेंगे हम, इसकी जो डिफिनीसन है और इसकी जो किस प्रकार से होता है जो समविभव प्रष्ठ है यानी कि इक्विपोटेंशियल सरफेस। तो ये आप फिगर देख रहे हैं, इसको हम बाद में समझेंगे, पहले इसकी डिफिनीसन जान लेते हैं कि क्या होता है समविभव प्रष्ठ। तो किसी वैद्युत क्षेत्र में, कोई वैद्युत क्षेत्र हमने पहले ही बताया जो विभव है ये वैद्युत क्षेत्र का ही एक गुण है, उसी से लिंक है जो यूनिट वन है उसी से लिंक ये यूनिट टू भी है, जिसमें विभव और धारिता के बारे में जितनी भी बातें आपको बताई जाएंगी वो कहीं ना कहीं लिंक होंगी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता से, यानी वैद्युत क्षेत्र वाले चैप्टर से। तो किसी वैद्युत क्षेत्र में कोई वैद्युत क्षेत्र है, खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव क्या होता है, वी होता है हमेशा बराबर। तो किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव बराबर हो वही कहलाता है क्या, समविभव प्रष्ठ, यानी कि इक्विपोटेंशियल सरफेस। या इसकी एक अन्य परिभाषा हम क्या सक, कह सकते हैं कि समविभव पृष्ठ पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर डेल्टा we क्या होता है, शून्य होता है हमेशा।
क्यों? क्योंकि जब विभव बराबर होगा, सभी बिंदुओं पर विभव बराबर होगा, तो जो विभवांतर होगा उसका मान तो ऑटोमेटिक शून्य हो जाएगा, यानी कि इस पर कोई भी विभव नहीं होता है, विभव का जो मान है पूरी तरीके से शून्य होता है। यानी हम ये भी कह सकते हैं जब विभव शून्य है तो W बराबर V into Q होता है, जब विभव ही शून्य है तो W बराबर भी शून्य ही होगा, क्योंकि फार्मूला होता है हमारा W बराबर W बराबर V into Q, ये फार्मूला होता है। तो जब V यहाँ पर है शून्य तो W भी हो जाएगा हमारा, W भी शून्य हो जाएगा। तो हम ये भी कह सकते हैं किसी आवेश को अगर समविभव पृष्ठ के हम एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर लाएंगे तो हमको कोई भी कार्य नहीं करना पड़ेगा, कोई कार्य नहीं होगा, कार्य का मान भी जीरो होगा। जब विभव जीरो होगा तो कार्य भी जीरो होगा, क्योंकि फार्मूला ही होता है W बराबर V into Q. ठीक है, तो इतनी बात आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। लेकिन यह कब संभव हो पाता है, यानी यह तभी संभव है जब वैद्युत आवेश को वैद्युत क्षेत्र के लंबवत ले जाया जाए। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा फिगर की ओर। तो फिगर में ये जो आपको प्लस यानी ये जो धनात्मक आवेश आपको दिया हुआ है, बीच में सेंटर में जो धनात्मक आवेश दिया हुआ है, इससे चलने वाली बल रेखाएं खींची गई हैं, जो सभी आपको दिख रही हैं ब्लैक, ये जो ब्लैक लाइन्स हैं ये सभी क्या हैं, वैद्युत बल रेखाएं, यानी कि वैद्युत क्षेत्र को डिनोट कर रही हैं। और बिंदु आवेश को यानी इस आवेश को, इस धनात्मक आवेश को केंद्र मानकर खींचे गए गोलीय पृष्ठ, ये जो गोलीय पृष्ठ खींचे गए हैं ये कई सारे आप देख सकते हैं, ये पिंक कलर के जो पृष्ठ हैं ये ही एक गोलीय पृष्ठ। तो ये जो गोलीय पृष्ठ स्फेरिकल सरफेस का प्रत्येक बिंदु आवेश से समान दूरी पर होने के कारण समान वैद्युत विभव पर होगा। तो इस आवेश से इन पृष्ठ की जो दूरी है सभी बिंदुओं पर समान होगी। आप देख भी सकते हैं जितनी इस जगह होगी उतनी ही इस जगह होगी, उतनी ही जगह, सभी बराबर दूरी पर होंगे इस गोलीय पृष्ठ पर। तो यहाँ जो v का मान है वो होगा कैसा, v होगा हमेशा समान, और v समान होगा तो गोलीय पृष्ठ कैसा होगा, समविभव पृष्ठ होगा। तो ये जो गोलीय पृष्ठ दिया हुआ है ये क्या है, ये एक समविभव पृष्ठ का कार्य कर रहे हैं। और जो बिंदु आवेश से चलने वाली बल रेखाएं होती हैं वो कैसी होती हैं, त्रिज्य रेखाएं होंगी और गोलीय पृष्ठ पर लंबवत होगी। तो वही हम आपको बताना चाह रहे थे कि वैद्युत क्षेत्र में भिन्न भिन्न बिंदुओं पर जो क्षेत्र की दिशा है बल रेखाओं द्वारा प्रदर्शित की जाती है। और समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर, ये आप समविभव पृष्ठ जो देख रहे हैं इसके प्रत्येक बिंदु पर जो बल रेखाएं होंगी वो पृष्ठ के लंबवत ही होंगी। तो आप ये देख सकते हैं सभी आप कैसी होंगी, लंबवत होंगी, यानी समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर बल रेखाएं कैसी होती हैं, बल रेखाएं होती हैं लंबवत, यानी इनके बीच का जो कोण होता है वो होता है नब्बे डिग्री। इसीलिए जो बल रेखाएं होती हैं ये लंबवत होती हैं किसी गोलीय पृष्ठ के यानी समविभव पृष्ठ के। तो ये ऑल ओवर पूरा टॉपिक था हमारा समविभव प्रष्ठ का, यानी इक्विपोटेंशियल सरफेस का। तो फिगर के माध्यम से हमने बहुत ही अच्छी तरीके से समझा। आपको अगर डिफिनीशन आ जाए कि आपको समविभव प्रष्ठ की डिफिनीशन लिखनी है, तो किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत विभव बराबर हो, समविभव प्रष्ठ कहलाता है। और आपने देख भी लिया कि किस प्रकार से ये बराबर होता है। और फिर इसमें आपको फिगर बनाना है और फिगर के माध्यम से आपको इसको डिनोट कर देना है कि जो गोलीय पृष्ठ खींचा गया ये आवेश से समान दूरी पर होने के कारण इन पर समान वैद्युत विभव होगा, और we zero तो डब्ल्यू जीरो यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक आवेश को लाने में किसी भी प्रकार का कार्य नहीं किया जाएगा, कोई भी कार्य नहीं होगा, यानी डब्ल्यू का मान भी जीरो होगा। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है हमारा विभव प्रवणता, यानी पोटेंशियल ग्रेडियंट इसको इंग्लिश में कहते हैं, और विभव प्रवणता। तो क्या होती है विभव प्रवणता? तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर को ही हम क्या कहते हैं, विभव प्रवणता कहते हैं। यानी इसकी जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, इसकी जो डिफिनीशन होती है वो क्या होती है, तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन, दूरी परिवर्तन के साथ क्या हो जाए, विभव में परिवर्तन हो जाए। जिस प्रकार से दूरी बढ़े उसी प्रकार से विभव में परिवर्तन हो तो उसे कहते हैं विभव प्रवणता। यानी कि इसके फार्मूले से ही हम इसको समझ सकते हैं। तो विभव प्रवणता का फार्मूला क्या होता है, विभव प्रवणता बराबर होता है विभव में परिवर्तन minus delta V upon delta X. ये होता है फार्मूला किसका, विभव प्रवणता का। तो इसी यानी फार्मूले से ही हमको डेफिनेशन मिल गई। क्या मिल गई कि दिशा में दिशा में वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ, ये डेल्टा एक्स है, ये दूरी परिवर्तन है, डेल्टा एक्स यानी दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर, ये जो डेल्टा we है ये विभव परिवर्तन है की दर को ही हम क्या कहते हैं, विभव प्रवणता कहते हैं। अब ये कहाँ से आया, ये फार्मूला जो delta V upon delta X आया, तो इस किस प्रकार से आया, तो एक फिगर के माध्यम से इसको हम समझेंगे। तो यहाँ पर हम एक बिंदु मानेंगे जो कि होगा बिंदु ओ, बिंदु ओ मानेंगे जिस पर प्लस क्यू आवेश है और एक्स अक्ष के अनुदिश प्लस क्यू बिंदु आवेश के कारण एक्स अक्ष के अनुदिश वैद्युत क्षेत्र ई की दिशा में बिंदु ओ से एक्स दूरी पर, बिंदु ओ से एक्स दूरी पर एक बिंदु होगा ए, ये होगा कहाँ पर, एक्स दूरी पर, एक्स दूरी पर बिंदु ए होगा और एक्स प्लस डेल्टा एक्स दूरी पर ये होगा बिंदु बी, और ये कितनी दूरी होगी इनके बीच की, डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स दूरी पर बिंदु बी है।
ठीक है, ए और बी बिंदु हैं तो इन दोनों पर क्या है, यानी इस पर वैद्युत विभव V है और इस पर वैद्युत विभव V minus delta V है। तो इन दोनों पर विभव भी यहाँ पर हमको ज्ञात है और इस प्रकार इस लाइन को आगे बढ़ा देंगे। अब क्या है, यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र E की दिशा है इस प्रकार से। ठीक है, तो जब किसी वैद्युत क्षेत्र में क्षेत्र की दिशा के अनुदिश वैद्युत विभव का मान घटता जाता है, तो अब हमारे अब हम जाएंगे सीधे डिफिनीशन में। तो क्या होती है डिफिनीशन इसकी, तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी परिवर्तन के साथ विभव परिवर्तन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पर विभव परिवर्तन करेंगे, यानी कि V minus delta V minus का V, ये हो गया हमारा विभव में कितना परिवर्तन हुआ। और फिर हम करेंगे दूरी में परिवर्तन, तो x plus delta x minus x, ये हो गया हमारा दूरी में परिवर्तन। V से v cancel हो गया, x से x cancel हो गया, तो हमारा बचा क्या, minus delta v upon delta x। और यही तो हमने पढ़ा था विभव प्रवणता का फार्मूला, यही तो होता है minus delta v upon delta x। तो ये यहाँ से हमको प्राप्त हुआ है। तो इस प्रकार से केवल अगर आपसे पूछे जाए विभव प्रवणता का फार्मूला, तो आपको ये डिफिनीशन के सहित ये फार्मूला लिखना है और उसका छोटा सा यहाँ पर निगमन एक फिगर के माध्यम से, एक सीधी रेखा स्ट्रेट लाइन के माध्यम से इसका एक छोटा सा डेरिवेशन कर देना है। बस ये टॉपिक हमारा सॉल्व होता है। अब इसी से रिलेटेड लिंक एक टॉपिक है विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। तो आपस में इनमें संबंध क्या होता है, तो ये हम देखेंगे। विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध, relation between potential gradient and electric field या intensity of electric electric field. तो चलिए आगे देखते हैं। टॉपिक है हमारा विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। तो क्या रिलेशन होता है विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में। तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारा धन परीक्षण आवेश है क्यू not होगा और वैद्युत क्षेत्र क्या है ई। तो आवेश क्यू not पर एक बल एफ क्षेत्र की दिशा में कार्य करता है, जहाँ पर तो बल बराबर क्या होता है, एफ बराबर क्यू इंटू ई होता है, यानी क्यू not into ई। ये होगा हमारा यहाँ पर जो बल का मान है एफ बराबर क्यू इंटू ई होगा। अब क्या करेंगे, अब ये करेंगे कि आवेश क्यू not को बिंदु बी से बिंदु ए तक ले जाने में जो बल एफ के विरुद्ध जो कार्य करना पड़ता है, तो देखिए हमको क्या करना है, हमको एफ बल के विरुद्ध एक कार्य करना है, क्योंकि हमको जो परीक्षण आवेश हमारा दिया हुआ है क्यू not, उसको हमको बिंदु बी से बिंदु ए की ओर लाना है, यानी बिंदु बी से बिंदु ए की ओर लाना है क्यू not आवेश को। तो एफ बल तो लग रहा है इस ओर, और लेकिन इसके विरुद्ध हमको कार्य करना पड़ेगा जो कि होगा डेल्टा डब्ल्यू।
तो कार्य बराबर होता है F इंटू एस, यानी एफ इंटू दूरी। तो दूरी है यहाँ पर डेल्टा एक्स, वही वाला फिगर यहाँ पर बनेगा जो हमने पीछे अभी बताया आपको विभव प्रवणता में, सेम टू सेम फिगर है। वहाँ पर आगे बढ़ाकर कुछ टर्म्स वहाँ पर हमको लिखना पड़ेगा, तो आप उसी फिगर को ध्यान में रखते हुए समझिएगा ये सभी जो टर्म्स यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कार्य हुआ ये हुआ डेल्टा डब्ल्यू, और कार्य बराबर क्या होता है, बल इंटू दूरी। तो यहाँ पर बल तो है एफ और दूरी है हमारी माइनस का डेल्टा एक्स, ये दूरी होगी हमारी यहाँ पर माइनस का डेल्टा एक्स। और माइनस डेल्टा एक्स क्या है, बिंदु बी से बिंदु ए तक विस्थापन है। और ये माइनस क्यों हो गया, क्योंकि हमने बी से ए की ओर दूरी ले ली, इसीलिए ये हो गया माइनस डेल्टा एक्स, बी से बिंदु ए तक विस्थापन है। और अब क्या करेंगे, हम इसमें एफ का मान रख देंगे, तो एफ का मान ऊपर जो हमने निकाला है तो वही हम यहाँ पर रख देंगे, क्यू not ई और माइनस पहले लगा देंगे तो इधर हो जाएगा डेल्टा एक्स, ये हो गया हमारा डेल्टा एक्स। अब क्या करेंगे, अब क्यू not को नीचे लाएंगे तो delta W upon Q naught बराबर होगा minus E into delta X. अब यहाँ पर इसको यहीं पर छोड़ेंगे और अब हम लेंगे विभवांतर की परिभाषा से, यानी मेन फार्मूला यहाँ पर हम लेंगे। विभवांतर की परिभाषा से क्या होगा, delta W upon Q naught बराबर ये होगा विभव जो हमने दो माने थे पीछे, याद करिएगा, ए पर वैद्युत विभव V और बी पर वैद्युत विभव V minus delta V, तो V minus V minus delta V, क्योंकि हमको यहाँ पर लेना है क्या, वैद्युत विभवांतर, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस, ये हो जाएगा कैंसिल, तो ये आ जाएगा बराबर का डेल्टा V, यानी कि हमारा delta W upon Q naught बराबर मान आया डेल्टा V। अब आप इस समीकरण एक को देखिए और समीकरण दो को देखिए, तो दोनों समीकरण में एक जो लेफ्ट हैंड साइड है वो हमारी पूरी तरीके से इक्वल है, बराबर है, तो राइट हैंड साइड ऑटोमेटिक वहाँ पर बराबर हो जाएगी, यानी वो तो वैसे भी बराबर हो जाएगी। जब किसी भी समीकरण का एक पक्ष इक्वल होता है तो दूसरा पक्ष अपने आप से वहाँ पर समान हो जाता है। तो यहाँ पर समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, तो ये बराबर हो गए तो इनसे कोई मतलब नहीं, माइनस का ई डेल्टा एक्स बराबर डेल्टा we. तो यहाँ से हमको फाइनल फार्मूला मिलेगा डेल्टा we जो कि है विभव प्रवणता। यहाँ से हमको फार्मूला मिलेगा ई और माइनस को उस तरफ भेज देंगे, यानी डेल्टा we minus का अपान डेल्टा एक्स, ये फार्मूला मिलेगा हमको। और यही होता है क्या, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई है और विभव प्रवणता है डेल्टा we. तो विभव प्रवणता विभव प्रवणता है delta V upon delta X, ये हमने पीछे पढ़ा भी विभव प्रवणता क्या होती है। तो यही है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव प्रवणता में आपस में संबंध।
और यहाँ पर ये जो delta V upon delta x है ये दूरी के साथ विभव परिवर्तन की दर है और इसे ही कहते हैं हम विभव प्रवणता। और ये होती है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ये तो हुई तीव्रता और ये हुई विभव प्रवणता, तो यही आपस में होता है इनमें रिलेशन, ये होता है आपस में इनमें रिलेशन। तो हम ये भी कह सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र दी हुई वैद्युत क्षेत्र की दिशा में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता उस दिशा में ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होती है। यानी हम कह सकते हैं जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होती है। और ये जो ऋण चिन्ह है, ये ऋण चिन्ह यहाँ पर क्या दर्शाता है, ये ये दर्शाता है कि जो वैद्युत विभव है, विभव डिक्रीज, यानी कि वैद्युत विभव घटता है। ये जो माइनस चिन्ह का सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कार्य है कि वैद्युत विभव घटता है, ये यहाँ पर दर्शाता है ये जो माइनस चिन्ह है। अब चलिए देख लेते हैं जो विभव प्रवणता है क्या इसका मात्रक होता है और क्या इसकी विमा होती है। तो मात्रक के लिए सीधे से विभव प्रवणता का जो फार्मूला होता है delta V upon delta x, यानी वी का तो हो गया हमारा वोल्ट और एक्स का हो गया मीटर। तो जो हमारा मात्रक बना यहाँ पर, मात्रक हो गया वोल्ट प्रति मीटर, ये हो गया हमारा मात्रक। अब इसकी बीमा निकालनी है तो बीमा भी उसी प्रकार से निकलेगी। तो वी की बीमा हमने पीछे निकाली थी M L two T minus three A minus one, ये हमने निकाली थी किसकी, वी की बीमा, और अपान एक्स यानी दूरी की बीमा, तो वो केवल एल हो जाएगी। यानी ऊपर हमको क्या करना है, ऊपर हमको एक एल कम कर देना है, तो जो बीमा होगी वो होगी M L T minus three A minus one. तो ये होती है बीमा किसकी, विभव प्रवणता की। तो इस प्रकार से हमने देखा विभव विभव प्रवणता की डिफिनीशन और विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में आपस में रिलेशन का जो हमारा फार्मूला था वो भी हमको यहाँ पर देखने को मिला। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। जो हमारा अगला टॉपिक है वो है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, तो उसके बारे में पढ़ते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम समझेंगे वैद्युत स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा और फिर हम देखेंगे वैद्युत द्विध्रुव के कारण जो हमारी स्थितिज ऊर्जा होती है उसका फार्मूला क्या होता है, उसके लिए एक अलग केस होता है तो उसको हम अलग देखेंगे। सबसे पहले जानते हैं वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में, यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। तो क्या होती है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी, तो इसको आराम से समझते हैं वैद्युत आवेश वाले कॉन्सेप्ट से। तो देखिए हमने आपको बताया था जब यूनिट वन में हमने पढ़ा था आवेश के बारे में, तो जो समान प्रकार के आवेश, जैसे ये प्लस आवेश है और ये प्लस आवेश है, दो समान प्रकार के आवेश आ, एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो इनकी जो प्रकृति होगी वो होगी क्या है कि प्रतिकर्षण की, ये हो गई। और अगर हम अलग अलग लेते हैं, यानी अलग अलग प्रकार के दो आवेश लेते हैं, एक धनात्मक एक ऋणात्मक, तो इनकी प्रवृत्ति क्या होगी, इनकी प्रवृत्ति होगी आकर्षित करने की एक दूसरे को। तो ये तो हो गया सिंपल सा कॉन्सेप्ट जो हमारा किसी भी इलेक्ट्रिक चार्ज पर लगता है, किसी भी वैद्युत आवेश के लिए लगता है। अब इसमें स्थितिज ऊर्जा का कार्य क्या हुआ, तो स्थितिज ऊर्जा का कार्य ये हुआ कि अब हम क्या करेंगे, अब इनकी जो प्रकृति है वो तो वही एक दूसरे को रिपेल करने की, प्रतिकर्षित करने की, लेकिन इनको हम आकर्षित करने का प्रयास करेंगे। आपने मैग्नेट में भी देखा होगा, तो जब हम मैग्नेट यूनिट पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको बताएंगे सभी चीज़ें। आपने चुंबक देखा होगा तो जो एक ही प्रकार के अगर ध्रुव हम एक एक साथ एक दूसरे की ओर लाएंगे तो वो आपस में क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, वो चिपकते नहीं हैं। तो हम लेकिन उनको हम काफ़ी प्रयास करके एक दूसरे के पास लाने का प्रयास करते हैं, तो हमको उनके लिए क्या करना पड़ता है, एक बल लगाना पड़ता है, एक कार्य करना पड़ता है। तो यहाँ पर भी इनकी प्रकृति है आपस में प्रतिकर्षित करने की, रिपेल करने की, लेकिन हम यहाँ पर ट्राई करेंगे इनको पास लाने के लिए क्या करेंगे, कार्य करेंगे। इस वाले आवेश को इस तरफ लाने का और इस आवेश को इस तरफ लाने का एक कार्य करेंगे, यानी कि डब्लू करेंगे, यानी डब्लू वर्क हमको यहाँ पर करना होगा। और यही कार्य यही कार्य उस निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। यही कार्य स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है और इसे ही निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। इसे ही निकाय की क्या कह देते हैं, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। और अगर हम जैसे विषम प्रकार के आवेश हमने लिए तो इनकी जो प्रकृति है वो है आकर्षित होने की, लेकिन इनको हम क्या करेंगे, इनको हम दूर दूर ले जाने का प्रयास करेंगे। तो जब दूर ले जाने का प्रयास करेंगे तो हमको बल लगाना पड़ेगा और, और बल लगाना पड़ेगा और कार्य करना पड़ेगा, जो कि होगा डब्लू। तो यहाँ पर भी ये भी कार्य स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाएगा और इसे ही कहा जाता है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। तो ये तो हुई डिफिनीशन, ये तो हुई डिफिनीशन किसकी, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा की। यानी आवेशों की किसी निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा उस कार्य के बराबर होती है जो उन आवेशों को अनंत से परस्पर समीप लाकर निकाय की रचना करने में किया जाता है। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। अब क्या है, अब एक फिगर के माध्यम से हम यहाँ पर इसका फार्मूला भी प्राप्त करेंगे, क्योंकि स्थितिज ऊर्जा का क्या होता है, एक फार्मूला भी तो होता है। तो हम यहाँ पर क्या मानेंगे, एक निकाय ए बी दो आवेशों plus Q one plus Q two से मिलकर बना हुआ है। तो ये एक निकाय हो गया ए बी, यहाँ पर है प्लस क्यू वन और ये है plus Q two, plus Q one plus Q two आवेश से मिलकर बना हुआ, जो एक दूसरे से आर मीटर की दूरी पर निर्वात में स्थित है, आर मीटर की दूरी पर स्थित है। इस निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करने के लिए आवेश क्यू टू बिंदु बी पर ना होकर अनंत पर है। इसको हम मान लेते हैं कि ये जो बिंदु बी है ये कहाँ पर है, ये अनंत पर स्थित है, अनंत पर स्थित है। तो आवेश प्लस क्यू क्यू वन के कारण बिंदु बी पर वैद्युत विभव का फार्मूला जो हमने पढ़ा था वो लगाएंगे हम, यानी कि V बराबर V बराबर one upon four pi epsilon naught Q one upon R, क्योंकि हम किसके कारण निकाल रहे हैं, क्यू वन के कारण। क्यू वन के कारण वैद्युत विभव V बराबर one upon four pi epsilon naught Q one upon R यहाँ पर हम निकाल लिया हमने। फिर क्या करेंगे, वैद्युत विभव की परिभाषा के अनुसार क्यू टू को अनंत से बिंदु बी तक लाने में किया गया कार्य, तो क्यू टू को क्यू टू को लाने में जो कार्य किया जाएगा वो होगा W बराबर V into Q two. V Q होता है W बराबर वी क्यू, लेकिन क्यू टू को ला रहे हैं तो V into Q to. अब यहाँ पर V का मान रख देंगे तो W बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, ये यहाँ पर हो गया। अब यही कार्य, ये जो कार्य दिया हुआ यही कार्य निकाय Q one plus Q two की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा U है, यानी ये W ये चेंज हो जाएगा किसमें, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा U में। तो हमारा फाइनल फार्मूला आएगा U बराबर, यानी स्थितिज ऊर्जा U बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, ये आएगा हमारा यहाँ पर फार्मूला। और ये भी होगी जूल में, यानी जो स्थितिज ऊर्जा होगी वो भी हमको मिलेगी किसमें, जूल में। तो यही छोटा सा एक निगमन है जिसके माध्यम से हमको ये फार्मूला प्राप्त हो जाता है। अब कहीं भी अगर न्यूमेरिकल में हमसे क्या पूछा जाता है, कोई कार्य पूछा जाता है तो भी हम सेम फार्मूला लगाएंगे। अगर स्थितिज ऊर्जा पूछी जाती है, दो आवेश दिए हैं और बीच की दूरी दी हुई है और वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का मान पूछा गया है, तो भी हम इस फार्मूले की मदद से वहाँ पर निकाल सकते हैं। और ये जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा है ये एक ऐसी राशि है, it is an scalar quantity, यह एक अदिश राशि है। अब समझते हैं कुछ जो दशाएं कब घटती घटती और बढ़ती है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। तो जब हम आवेश क्या लेंगे, हम समान प्रकार समान प्रकार के दो आवेश लेंगे। अगर समान आवेश के हम समान प्रकार के आवेश लेंगे तो वो एक दूसरे को क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। तो जब एक दूसरे के समीप लाने में प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, जिससे निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगी। यानी जब हम दो समान प्रकार के आवेशों को एक दूसरे के पास लाएंगे तो यू क्या होगी, यू बढ़ेगी, क्योंकि हमको कार्य करना पड़ेगा। तो जब कार्य करना पड़ेगा तो यू बढ़ेगी, जाहिर सी बात है। इसके विपरीत उन्हें एक दूसरे से अगर हम दूर ले जाएंगे, एक दूसरे से दूर ले जाएंगे तो उनकी प्रकृति भी तो वह दूर होने की, यानी प्रतिकर्षित करने की। तो यहाँ पर यू क्या होगी, यहाँ पर यू घटेगी, क्योंकि कार्य ही नहीं करना पड़ेगा, वो ऑटोमेटिक ही प्रतिकर्षित हो रहे हैं, ऑटोमेटिक ही जा रहे हैं। तो ये एक कंडीशन हुई। अब क्या है, विपरीत प्रकार के आवेशों के लिए, यानी एक प्लस लिया एक हमने माइनस लिया, तो इनकी प्रकृति तो है पास होने की, यानी एक दूसरे को आकर्षित करने की। अब क्या करेंगे, अगर इन विपरीत प्रकार के आवेशों को इनको अगर हम पास पास लाएंगे, इनको अगर हम पास पास लाएंगे तो ये तो उनकी वजह से भी प्रकृति है पास आने की, तो यहाँ पर हमको कार्य नहीं करना पड़ेगा, यानी कि यू घटेगी, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा घटेगी। और इनको अगर हम दूर ले जाने का प्रयास करेंगे, दूर दूर ले जाने का प्रयास करेंगे तब यू क्या होगी, बढ़ेगी। तो ये चार कंडीशंस हैं, एक ही प्रकार से आपको समझते हुए चलना है। अगर आपको वैद्युत आवेश वाला जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छी तरीके से क्लियर है तो आप अच्छी तरीके से इसको समझ सकते हैं। इतना ही ये टॉपिक है, यानी जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का। अब हम आगे देखेंगे कि जो वैद्युत द्विध्रुव में वैद्युत स्थितिज ऊर्जा होती है वो किस प्रकार से वर्क करती है। तो आगे जो हमारा टॉपिक है वो वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा। तो क्या होती है वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा? अभी हमने देखा तो वैद्युत क्षेत्र स्थितिज ऊर्जा थी, यानी कि जो हमारी सिंपल से डायरेक्ट स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा थी उसके बारे में हमने पढ़ा। अब क्या एक नई कंडीशन आ गई, यानी electric dipole potential energy due to an electric dipole, उसके यानी वैद्युत द्विध्रुव कारण हमको क्या निकालनी, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। तो सेम ही कॉन्सेप्ट है, यानी कि वैद्युत क्षेत्र में किसी वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा उस कार्य के बराबर होती है जो कि वैद्युत द्विध्रुव को अनंत से क्षेत्र के भीतर लाने में करना पड़ता है। यानी एक वैद्युत द्विध्रुव अनंत में है, उसको क्षेत्र में लाने में जो किया गया कार्य है वही उसकी स्थितिज ऊर्जा होती है। तो एक वैद्युत द्विध्रुव को अनंत से एक समान वैद्युत क्षेत्र ई में इस प्रकार लाया गया है कि आघूर्ण पी वैद्युत क्षेत्र दिशा ई में ही रहे, यानी एक हम यहाँ पर क्या ले लेते हैं, निकाय, ये हमारा हो गया इलेक्ट्रिक डाइपोल, ये हुआ माइनस क्यू आवेश, इधर है प्लस क्यू आवेश, और इनके बीच की दूरी है टू एल, और ये कहीं यहाँ पर स्थित है अनंत। अनंत से ही हम इसको लाएं कहाँ पर, वैद्युत क्षेत्र ई में, ये है वैद्युत क्षेत्र ई दिया हुआ है यहाँ पर लाएं। तो ये क्या कह रहा है, कह रहा है कि पी सदैव वैद्युत क्षेत्र ई की दिशा में रहे, इस प्रकार से हमको रखना है। तो ये जो इसका वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है पी, ये हमेशा कहाँ रहे, ई वेक्टर की ही दिशा में रहे, ई की दिशा में ही है, तो ये ई की दिशा में है वहाँ पर। अब क्या करेंगे, वैद्युत क्षेत्र ई के कारण वैद्युत द्विध्रुव के आवेश प्लस क्यू पर एक बल, प्लस क्यू पर एक बल इस इस तरफ लग रहा है, F बराबर क्यू ई, विपरीत दिशा में लगता है। अतः वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र में लाने के लिए प्लस क्यू पर कार्य किया जाएगा, जबकि माइनस क्यू पर स्वयं वैद्युत क्षेत्र ही कार्य करेगा। तो माइनस क्यू पर क्या होगा, यहाँ पर स्वयं वैद्युत क्षेत्र कार्य करेगा, और यहाँ पर भी हमको एक जो बल है वो प्रदर्शित करना होगा, विपरीत लगेगा जो कि वो होगा F। ठीक है, तो इतनी चीज़ें हमारी यहाँ पर कंप्लीट होती हैं। ये वैद्युत क्षेत्र ई के भीतर हम इसको ले आए हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल को, कहाँ से, अनंत से। तो इसी में हमको जो कार्य है वो निकालना है, कार्य कितना होगा वो हमको यहाँ पर निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे, द्विध्रुव को अनंत से वैद्युत क्षेत्र के भीतर लाने में क्षेत्र द्वारा किया गया नेट कार्य। तो कार्य बराबर क्या होता है, कार्य बराबर होता है बल इंटू दूरी, यानी कि जो माइनस के ऊपर जो बल है और जो दूरी दी गई है। तो यहाँ पर इस पर बल कितना लग रहा है, तो F बराबर होता है क्यू ई, लेकिन माइनस के ऊपर बल है तो माइनस क्यू इंटू ई। हमने आपको पहले भी बताया कि वैद्युत विभव में आपको साइन का बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान रखते रखते हुए चलना है, नहीं तो आप वहाँ पर गलत कर देंगे क्वेश्चंस को भी और डेरिवेशन को भी। तो दूरी हमारी कितनी है, दूरी है टू एल, दूरी दी हुई है टू एल। अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए ये बन नहीं गया टू क्यू एल, इतना उठाइए टू क्यू एल, यानी यहाँ पर सीधे से लिखे दे रहे ई इंटू माइनस का two Q L. Two Q L क्या होता है, ये तो बराबर होता है पी के, यानी यहाँ पर मान कितना आ गया, ये आ गया माइनस का पी, इतना हमको प्राप्त हो गया। अब क्या है, पी है वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण, और यही कार्य जो हमने कार्य निकाला, ये जो नेट कार्य नेट कार्य जो हमने निकाला, यही क्या होगा, यही वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा you not हो जाएगी। तो you not का मान क्या हो जाएगा, you not हो जाएगा माइनस का पी ई, ये हमको यहाँ पर प्राप्त हो गया। और इस स्थिति में जो हमारा वैद्युत द्विध्रुव होगा, इस स्थिति में जो हमारा वैद्युत द्विध्रुव होगा वो क्या होगा, वो होगा स्थायी संतुलन में, स्थायी संतुलन में होगा जो वैद्युत द्विध्रुव है। ठीक है, अब वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र के भीतर थीटा थीटा कोण से घुमाएं तो वैद्युत द्विध्रुव पर कार्य डब्लू करना होगा। तो डब्लू बराबर क्या होगा, कार्य होता है P E one minus cos theta. Theta कोण घुमाने में वैद्युत क्षेत्र में डब्लू का मान क्या आ जाएगा, डब्लू बराबर P E one minus cos theta. अब आगे क्या करेंगे, तो वैद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अतः थीटा स्थिति में वैद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा you theta बराबर क्या होगी, you not plus W. दोनों मान आपस में हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो ऊपर हमने you not तो निकाला है पी ई, यानी कि P E plus P E one minus cos theta. अब क्या करेंगे, पी ई यहाँ से हो जाएगा क्या, कॉमन हो जाएगा, और अंदर बचेगा माइनस वन प्लस का वन और माइनस का कॉस थीटा। तो प्लस वन से माइनस वन कट गया, यानी कि यहाँ पर जो हमको फाइनल फार्मूला मिला द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा के लिए, वो मिला you theta बराबर माइनस का पी ई कॉस थीटा। और यही क्या, यही है वैद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा का व्यापक समीकरण।
यानी मेन इक्वेशन है किसका, वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा का जो ये फार्मूला है you theta बराबर माइनस पी कॉस थीटा। अब यहाँ पर बनेंगी तीन कंडीशन, थीटा बराबर जीरो की, थीटा बराबर नब्बे की और थीटा बराबर वन एट्टी की, तो उनको भी समझते हुए चलते हैं हम। तो सबसे पहले कंडीशन है यहाँ पर क्या कि वैद्युत द्विध्रुव क्षेत्र की दिशा में हो, क्षेत्र की दिशा में ही होगा। अगर वैद्युत द्विध्रुव तो थीटा का मान क्या होगा, जीरो, और तब हमारी जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा है उसका मान क्या होगा, तो ये होगा minus P E cos zero, और कॉस जीरो का मान क्या होता है, कॉस जीरो का मान होता है वन, तो you zero बराबर you theta ले लें माइनस पी, सिर्फ और सिर्फ इतना मान आएगा। तो ये हमारा एक अलग से फॉर्मूला प्राप्त हुआ। अब क्या ये माइनस का पी दिया हुआ, तो इससे क्या स्पष्ट है, इससे स्पष्ट है कि जो यू होगी वो क्या होगी, वो होगी न्यूनतम, यानी जो स्थितिज ऊर्जा का मान है वो होगा न्यूनतम, और जो वैद्युत द्विध्रुव होगा वो होगा स्थायी संतुलन में, स्थायी संतुलन में होगा वैद्युत द्विध्रुव, और जो मान होगा वो होगा न्यूनतम। अब देखते हैं सेकंड स्थिति, थीटा बराबर नाइन्टी की, यानी जो वैद्युत द्विध्रुव है वो क्षेत्र के लंबवत है, यानी थीटा बराबर नब्बे दिया हुआ है, तो you theta बराबर minus P cos theta same लगेगा, और कॉस नब्बे का मान क्या होता है, वो होता है शून्य, तो you theta मान आ जाएगा क्या, जीरो, यानी दूसरी स्थिति के लिए जो मान है वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा शून्य, यानी वैद्युत द्विध्रुव पर किया गया नेट कार्य शून्य होता है, और इसी कारण वैद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा भी शून्य होती है। तो शून्य किसके लिए होती है, थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री के लिए। अब हमारी बची लास्ट कंडीशन जो कि है थीटा बराबर वन एट्टी डिग्री, थीटा बराबर वन एट्टी डिग्री। इसका क्या मतलब है, तो यदि वैद्युत द्विध्रुव को स्थायी संतुलन की स्थिति से एक सौ अस्सी डिग्री घुमा दें तब स्थिति ऊर्जा यू एक सौ अस्सी डिग्री कर दें बराबर minus P E cos one eighty, तो कॉस वन एट्टी का मान क्या होता है, कॉस एन एट्टी का मान होता है माइनस का वन, तो जब माइनस का वन हो जाएगा तो ये हो जाएगा इधर प्लस, यानी कि माइनस पी माइनस का वन, तो हमारा जो फाइनल यहाँ पर फार्मूला बनेगा you theta बराबर पी ई, जो कि होगा काय का, प्लस का। जब प्लस का पी यहाँ पर आया यानी कि जो वैद्युत स्थिति ऊर्जा होगी इस स्थिति में क्या होगी, मैक्सिमम होगी, और वैद्युत द्विध्रुव क्या होगा, अस्थायी संतुलन में, अस्थायी संतुलन में होगा जो वैद्युत द्विध्रुव है।
तो इस प्रकार से इसकी तीन कंडीशन थी जिनके बारे में हमने बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ा। तो आपको याद रखना है आज की इस क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा। हमने पढ़ा समविभव प्रष्ठ के बारे में, और फिर हमने विभव प्रवणता के बारे में पढ़ा, और फिर हमने रिलेशन निकाला वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव प्रवणता के बीच में। उसके बाद वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होती है और द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा क्या होती है और उसकी तीन कंडीशन के बारे में। तो आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं और कल हम कंटिन्यू करेंगे इसके आगे के जो बचे हुए टॉपिक हैं। और आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए, अपनी पढ़ाई को लगातार निरंतर जारी रखिए और इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहिए, इस क्लास से जुड़े रहिए और इसका जो लाभ है वो आप उठाते रहिए। मिलेंगे नए टॉपिक के साथ नई क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।